हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं चना दाल बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने आलू लिया है, चने की दाल ली है और एक टमाटर लिया है। इन सबको मैंने धो लिया है अच्छे से। अब मैं इसे कुकर में ऐड करूँगी। टमाटर को काटना नहीं है क्योंकि टमाटर तो अपने आप ही गल जाता है इसमें, तो इसीलिए हमने टमाटर ऐसे ही डाला इसमें। इन सबको ऐड करने के बाद मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। दो कप चना दाल है और चार कप मैंने पानी डाला है इसमें। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी भी आपको गाढ़ी दाल रखनी है या पतली। उसके बाद अपने स्वाद अनुसार नमक डालना है इसमें। नमक डालने के बाद मैंने हल्दी ऐड किया है। थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे क्योंकि सीटी लगवाते टाइम दाल बाहर ना निकले सीटी में से, इसलिए इसमें दो से तीन सीटी लगवानी है। मीडियम फ्लेम पे मैंने तीन सीटी लगवाई है। तीन सीटी के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। ये देखिए दाल हो चुकी है। आलू को मैं मैश कर दूँगी। अगर आपको सारा आलू मैश करना है, इसमें आलू नहीं रखना है तो साबुत आलू भी आप उबाल सकते हैं उसको छील के। लेकिन मैंने काटा इसलिए क्योंकि मैंने इसमें आलू के कुछ चंक्स रखूँगी क्योंकि वो अच्छे लगते हैं खाने में दाल में, इसीलिए। इधर तड़के की तैयारी हो रही है, जिसके लिए मैंने प्याज लिया है, टमाटर लिया है, लहसुन है और हरी मिर्च है। सरसों का तेल मैंने डाला है इसमें। गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा ऐड किया है और एक तेज़पत्ता डाल रही हूँ मैं इसमें। उसके बाद मैंने लहसुन डाला है इसमें। लहसुन को बारीक काटना है, पेस्ट नहीं लेना है क्योंकि इससे काटने से जो फ्लेवर आता है वो पेस्ट से नहीं आता। उसको थोड़ा सा भूनेंगे। गैस मीडियम फ्लेम पे है। प्याज ऐड कर रही हूँ इसमें। ये दाल बहुत ही हेल्दी है क्योंकि इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे हम, क्योंकि अगर मसाला डालेंगे तो फिर वो दाल किस काम की, क्योंकि हर चीज़ आजकल अनहेल्दी ही मिलती है। तो मैं यहाँ पे कुछ हेल्दी ऑप्शन दे रही हूँ आपके लिए। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा ही भूनना है। उसके बाद मैंने टमाटर ऐड किया है। टमाटर हल्का सा गलाने के लिए मैंने नमक डाला है। नमक अपने ध्यान से डालिएगा क्योंकि दाल में भी नमक है, तो नमक बिल्कुल कम डाला है मैंने और थोड़ी सी हल्दी ऐड की है। थोड़ा सा इसमें गलाएंगे। थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च मैंने डाली है कलर के लिए, ऑप्शनल है, आपके पास अगर हो तो डालिएगा, नहीं हो तो कोई बात नहीं। थोड़ा सा पानी डालेंगे टमाटर को गलाने के लिए। ये हो चुका है। इसके बाद मैंने दाल ऐड कर दिया इसमें। ये देखिए, अब एक उबाल लगाएंगे दाल को। हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे इसमें। हरी मिर्च ऑप्शनल है, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च नहीं भी डाल सकते हैं। दाल में एक उबाल लग गया है, देखिए कितनी अच्छी लग रही है दाल। इसे आप बनाइएगा ज़रूर और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी। तेज़पत्ता बाहर निकाल देंगे हम। ये देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.